फेस्टिवल टाइम है और शाम की भूख छोटी मोटी भूख के लिए, चाय के साथ, बच्चों के मंचिंग के लिए, टिफ़िन के लिए इतनी खस्ता, मज़ेदार, हेल्दी सी mathri की रेसिपी लेके आई हूँ। ये जो mathri है हमने बिल्कुल हेल्दी तरीके से बनाई है, इसमें हमने बिल्कुल भी मैदा यूज़ नहीं किया है और इसे आप महीने तक बना के रख सकते हो, स्टोर करके और आराम से बच्चों को दे सकते हो, टिफ़िन में दे सकते हो, चाय के साथ इंजॉय कर सकते हो। ये बहुत टेस्टी सी खस्ता सी मठरियाँ बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती हैं और बहुत महीनों तक स्टोर रहती हैं।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी रेसिपी को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की रेसिपी कैसे बनाते हैं।
तो इसे बनाने के लिए हम लेंगे गेहूं का आटा, बिल्कुल भी मैदा यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर लगभग मैंने दो कटोरी करीब गेहूं का आटा लिया है और इसी से एक कटोरी में डालूँगी सूजी। तो यहाँ पर गेहूं का आटा और सूजी से यूज़ करेंगे। आप चाहें तो सूजी की मात्रा ज़्यादा कर सकते हो या आटे की मात्रा ज़्यादा कर सकते हो, रेशो आप कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि मैंने जितना रेशो लिया है आप भी उतना ही लें। और इसमें हम डालेंगे ढेर सारी अजवाइन। इन मठरियों में अजवाइन का ना बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। सूजी यहाँ पर आपको बारीक वाली लेनी है, अगर मोटी सूजी है तो आप उसे ग्राइंडर में डालकर, मिक्सी में डालकर एक बार चला लीजिए और बारीक दर्द कर लीजिए। इसके साथ ही इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। मठरियों में नमक थोड़ा कम ही डाला जाता है क्योंकि वो है ना बाद में नमक का टेस्ट जो है मठरियों में चढ़ता है, इसलिए नमक थोड़ा कम ही डालिएगा आटे में। और साथ में मैंने डाली कसूरी मेथी, इसे क्रश करके डाल लीजिए, इससे फ्लेवर मठरियों में बहुत अच्छा आता है अजवाइन, कसूरी मेथी। और आप चाहें तो काली मिर्च को दरदरा दरदरा कूट कर भी डाल सकते हो। और इसके साथ ही मैंने यहाँ पर लिया लगभग एक छोटा कटोरी भरकर मोइन। तो मोइन का जो मेज़रमेंट है वो आपको सबसे अच्छा तरीका है, आप आटे को इस तरीके से मसल मसल कर तब तक मसलिए और मोइन को मिक्स करिए जब तक कि इसमें ऐसे अच्छे से मुट्ठी ना बनने लगे। तो कोई भी मोइन जब भी आप देते हैं आटे में तो इस तरीके से चेक करने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि अगर आटा आपका बंधना शुरू हो गया है, इसका मतलब है मोइन परफेक्ट आपका लग चुका है आटे में। तो क्वांटिटी तेल की या घी की आप उसी अकॉर्डिंग डाला करिए मोइन में, ये सबसे बेस्ट तरीका है मेज़रमेंट का। ये देखिए आटा बढ़िया से हमारा मोइन हो चुका है, सब मुट्ठी भी बंध रही है आटे में और सूजी, नमक सब चीज़ मिल चुकी है अच्छे से। तो बस अब हमने क्या करना है, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के सॉफ्ट डो लगाना है। सॉफ्ट डो इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जब हम इस डो को रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो जो सूजी है वो पानी को पी लेगी और आटा जो है हल्का सा टाइट हो जाएगा। इसलिए जैसे आप पूड़ी का आटा लगाते हैं उस तरीके का आटा आपको लगाना है, मतलब बहुत ही ज़्यादा गीला नहीं करना है, लेकिन पूड़ी के आटे की तरह सॉफ्ट होना चाहिए आपका डो। और बहुत सख्त रहेगा ना तो मटरियाँ बहुत कड़क हो जाएंगी, क्योंकि सूजी जो है वो ऑलरेडी हमारी मटरियों को कड़क करती हैं, खस्ता करती हैं। तो क्योंकि मैदा की मठरियों में ये होता है कड़क आटा लगाना होता है, बट ये सूजी की है तो इसमें आपको सॉफ्ट डो लगाना है पूड़ियों की तरह। ये देखिए तो लगभग पूड़ी के जैसे मैंने आटा लगा लिया है और इसे एक सा करके मैं रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी मसल कर। तो बढ़िया से हमने इसे मसल कर एक सा कर लिया है और रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। आटा देखिए बिल्कुल कड़क नहीं है, हमारा सॉफ्ट है। और इसे हम रेस्ट करने देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए और जितना भी पानी है, जितना भी सेट हो जाए सूजी हमारी आटा बढ़िया से। तो लगभग 10 मिनट 15 मिनट हो गए हैं और ये देखिए आटा हमारा बढ़िया से सेट हो गया है, सूजी जो है अच्छे से फूल चुकी है और आटा जो है अभी कड़क नहीं हुआ है, मतलब ठीक ठीक लग रहा है मुझे। तो बस इसको हम इक्वल इक्वल पार्ट में गोले बना लेंगे सारे, चार पांच गोले बना के मैंने तैयार कर लिए हैं बड़े बड़े से और इसे हम बेलेंगे। मठरियों का जब भी आप आटा लगाते हैं तो कोशिश करिए उसे बहुत मसल के स्मूथ ना करिए ताकि उसमें जो लाइनें होती हैं उससे मठरियाँ जो है खस्ता बनती हैं। तो देखिए मैंने आटे को बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं किया है और बस, और इतना अच्छा आटा हमारा सेट होके लगा है कि इसमें हमने बिल्कुल भी बर्तन या कोई भी सूखा आटा तेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है बेलते समय। तो आटा आपका ऐसा ही होना चाहिए कि आपको मठरियाँ ईजिली बेलने में आ जाएँ। इसके बाद कोई भी छोटी कटोरी या कोई भी आप मसाल पेटी का मसालदानी होती है छोटी-छोटी, किसी भी शेप की आप मठरियाँ काट सकते हो जो भी आपको अवेलेबल है घर पर। इस तरीके से मैंने काट ली है। ये देखने में भी सुंदर लगती हैं, बनाने में भी जल्दी से बन जाती हैं और बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हो ना, तो बच्चों को टिफ़िन में भी बहुत अच्छी लगती है। शाम की मंचिंग के लिए बच्चों को चाहिए होता है, चलते फिरते दिन भर उनको कुछ ना कुछ खाने चाहिए होता है। तो इस तरीके की मठरियाँ बना लीजिए और फोक से इसको आप छेद कर लीजिए ताकि जब आप तेल में डालें तो मठरियाँ आपकी फूले ना, क्योंकि कई बार क्या होता है कुछ मठरियाँ फूल जाती हैं तो वो अच्छी नहीं लगती हैं। इस तरीके से आप फोक की हेल्प से इसे छेद कर लीजिए सारी मठरियों को। मठरियाँ हमारी बन के तैयार हो गई हैं फटाफट से। इनको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी बन जाती है। आधे घंटे में आप ढेर सारी मठरियाँ बना के तैयार कर सकते हो और महीने भर तक आप स्टोर कर सकते हो इसे। बस इस तरीके से जो आटा है उसको निकाल लेंगे और फिर से हम इसके साथ मठरियाँ बेल लेंगे। तो ये हमारी मठरियाँ बन के तैयार है, एकदम परफेक्ट शेप की बनी है। देखिए कितनी मोटी पतली कुछ भी नहीं है, एक मीडियम साइज़ की हमारी मठरियाँ हैं। मीडियम गरम तेल में आपको इसे डालना है। मैं ऑलरेडी एक बैच फ्राई कर चुकी हूँ, तो तेल हमारा अच्छे से गर्म था तो मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम रख दिया है। और गैस यहाँ पर इन मठरियों को, सूजी की मठरियाँ हैं तो आपको ये सजेशन दूंगी मैं, इसे लो फ्लेम पर बिल्कुल ना सेकिएगा और हाई फ्लेम पर भी नहीं सेकिएगा, मीडियम से हाई करते हुए सेकिएगा। मीन्स जब आप मठरियाँ डालें तो गैस की फ्लेम को मीडियम रखें और जब मठरियाँ तलने के बाद दो तीन मिनट बाद आप इसे थोड़ा सा तेज करके फिर लो कर दें, मीडियम कर दें। तो मठरियाँ खस्ता तभी बनती हैं जब आप गैस की फ्लेम को मीडियम हाई मीडियम हाई करते रहते हैं। उससे क्या होता है, तेल का टेम्परेचर जो है सेट रहता है, तो मठरियाँ आपकी बहुत कड़क नहीं होती हैं। वरना कई बार खाने में मठरियाँ बहुत टाइट हो जाती हैं चबाने में, वो उसका रीज़न यही है कि अगर आप एक ही फ्लेम पर सेकेंगे तो मठरियाँ जो है वो कड़क हो जाती हैं। तो बीच बीच में आप हाई करते रहिएगा एक दो सेकंड के लिए। तो मठरियाँ बढ़िया से गुलाबी हो गई है हमारी, ये देखिए एकदम ब्राउन सी कलर आ गई है ना। और इसे बहुत ज़्यादा ओवर नहीं पकाइएगा वरना ये अलग से स्वाद आता है। हल्का ब्राउन आ गया है कलर हमारा, एकदम बिस्किट की तरह लग रही ना, बच्चों को बहुत पसंद आती हैं ये, बिस्किट की तरह चलते फिरते खाते हैं। और मैं तो बच्चों को चार पांच टिफ़िन में देती हूँ तो वो यूं ही खा लेते हैं। आटे की है, सूजी की है तो नुकसान भी नहीं करती है। और इसे आप बना के रख लीजिए, आप त्योहारों में बनाइए, फेस्टिवल सीज़न है, राखी है, जन्माष्टमी है, लाइन से त्यौहार हैं, तो इस तरीके से बना के एयर टाइट डिब्बे में रख लीजिए। फेस्टिवल में आपको इस तरीके की चीज़ें बहुत पसंद आती हैं, सभी के घरों में चाहिए ही होती हैं। तो मैंने देखिए सारी मठरियाँ कितनी जल्दी बना के तैयार कर ली हैं और कितनी बढ़िया दिख रही हैं देखने में बिस्किट की तरह, और स्वाद में बहुत अमेजिंग है क्योंकि इसमें जो हमने अजवाइन डाली है और कसूरी मेथी डाली है ना, उससे मठरियों का फ्लेवर दोगुना हो गया है। तो इस तरीके की खस्ता मठरियाँ बना के आप रखिए। इसको मैं तोड़ के दिखाती हूँ ये कितनी खस्ता बनी है। बहुत अच्छी मठरियाँ बन के तैयार हुई थी। और मेरे चैनल पे आपको वीडियो के एंड में फेस्टिवल स्पेशल प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं, आपकी पसंद की बहुत सारी रेसिपी वहाँ मिल जाएंगी आपको। इसके साथ ही चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपना कीमती कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि मुझे पता चल सके कि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं। तो देखिए कितनी मज़ेदार सी दिख रही है ना, तो मेरा तो बहुत मन कर रहा है। ये देखिए इस तरीके से तोड़िए, आपको मज़ा आ जाएगा इसको खा कर, तोड़ कर, देख कर। तो आप बनाइए, इंजॉय करिए।